मंदिरों के देश के तौर पर दुनिया भर में मशूर भारत में ऐसे मंदिरों की कोई कमी नहीं है जो अपने आप में कई रहस्यों को समेटे हुए है ऐसा ही एक मंदिर राजिस्थान में है जहां शाम होते ही लोग वहाँ से निकल लेते हैं आम तौर पर मंदिर में शौयद ही किसी को डर लगता है लेकिन इस मंदिर में रात में तो कोई भूल कर भी रुखना नहीं चाहता दरसल राडिस्तान के बाड मेर जुले मेज सित इस मंदिर को किराडू मंदिर के नाम से जाना जाता है यहां लोगों के रात मेरा ही रुखने के पीछे की जो वजह बताई गई है वो वेहद ही रोचका लोगों का मानना है कि इस मंदिर में रात में जो भी रुखता है वो पत्थर का वज़ जाता है आपको बता दे कि इस मंदिर को राडिस्थान का खजुराहू भी कहा जाता है दक्षिन भारतिय शैली में बनाई ये मंदिर अपने इस्थापत के कला के लिए दुनिया भण में मशूर है कहा जाता है कि 1161 इसापूर्व इस जगर का नाम किराद कूप था दरसल के राडू पांच मंदिरों की एक श्रंखला है जिसमें से विश्णु मंदिर और शिव मंदिर ही थोड़े ठीक हालात में है जबकि बाखी के मंदिर खंधर में तबदील हो चुके है इन मंदिरों के निर्माण किस ने कराया था ये तो कुई नहीं जानता लेकिन मंदिरों की बनावट को देखकर ये अंदाजा लगाये जाता है कि शायद दक्षिन के गूर्जर पतिहार वन्ष, संगम वन्ष या फिर गुप्त वन्ष के काल में इनका निर्माण हुआ होगा किराडू मंदिर को लेकर मानता ये है कि कई साल पहले एक सिद्ध साधू अपने कुछ शिश्यों के साथ आए थे एक दिन वो अपने शिश्यों को वहीं छोड़ कर कहीं भ्रमन के लिए चले गए इसे बीच एक शिश्य की तवियत खराब हो गई जिसके बाद बाकि शिश्यों ने गाहाँ वालों से मदद मांगी मगर किसी ने भी उनकी मदद नहीं की बाद में जब सिद्ध शादू वहाँ आए तो नहीं सारी बाती फता चली फिर क्या था वो गुसा हो गए और गाहँ वालों को श्राब दिया कि सुर्यास्त होने के बाद सभी लोग पथर के बन जाए इस मंदिर से कुछ ही दूरी पर एक महिला की मूर्ती स्थापित है इसके बारे में मानेता है कि एक महिला ने साधू के शिश्यों की मदद की थी इसलिए उस साधूरे महिला से कहा था कि वो शाम धलने से पहले गाम छोड़ कर चली जाए और पीछे मुल कर ना देखे लेकिन महिला नहीं मानी और पीछे मुल कर देखने लगी इसके बाद वो पथर की बन गई उसके बाद से ही लोगों ने इस मंदिर में रात में रुकना बंद कर दिया इरपोर्ट